हेलो बच्चों, नमस्कार। chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत है। आज हम माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा जारी प्रश्न बैंक कक्षा 10वीं के समस्त विषयों का परीक्षा में पूछे जाने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल करेंगे, जिससे आपको सत्य प्रतिशत सफलता प्राप्त हो सकेगी। अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो कृपया कर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक एवं शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे कि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सकेगी। हमारे द्वारा कक्षा 10वीं के पाठ्यक्रम से संबंधित समस्त विषयों का वीडियो बनाया जा रहा है। प्रत्येक विषय के 8 से 10 वीडियो बने हुए हैं। प्लेलिस्ट में जाकर के सभी वीडियो को देख सकते हैं एवं परीक्षा में ज़बरदस्त अंक हासिल कर सकते हैं। आइए आज हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल करते हैं। तो कक्षा 10वीं विषय सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत अध्याय 6 अभी तक हमने इसके पूर्व के वीडियो बना चुके हैं। तो अध्याय 6 के आज हम विनिर्माण उद्योग के संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसमें से इस, इस वीडियो में 4 अंक के प्रश्न पूछे जाने हैं। तो आप ध्यान से इसमें आप जो है समझ सकते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न, प्रश्न क्रमांक 1, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है, कच्चे माल के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर चार चार प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न के ऑप्शन दिए हुए हैं, जिसमें से सही answer A B C D, तो इसका बी जो है 3 सही आंसर है। इसके बाद प्रश्न 2, निम्नलिखित में से कौन सा उपभोक्ता उद्योग है। इसके भी 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, A B C D. B जो है अमूल डेयरी उद्योग, इसका सही आंसर है। तीसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक उद्योग है। तो कौन सा उर्वरक उद्योग है, तो इसमें भी 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, डीएपी, अमूल डेयरी उद्योग, गन्ना उद्योग और साइकिल उद्योग। तो डीएपी जो है उर्वरक उद्योग है, ए इसका सही आंसर है। अब चौथा है, भारत के किस राज्य में चीनी का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। तो 4 राज्यों का यहाँ पर ए बी सी डी में दिया हुआ है, तो यहाँ पर डी जो है उत्तर प्रदेश सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न पांचवा, निम्नलिखित में से उपभोक्ता आधारित उद्योग। तो उपभोक्ता आधारित उद्योग जो है यहाँ पर ए बी सी डी दिया हुआ है, तो चीनी उद्योग इसमें सही आंसर है। इसके बाद प्रश्न 2 देखें हम, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर 1, भारत विनिर्माण उद्योग से कुल घरेलू उत्पाद का खालिस्तान प्रतिशत प्राप्त करता है, तो 17.2% यहाँ पर हम रिक्त स्थान पर भर देंगे। इसके बाद दूसरा है, भारत के रसायन उद्योग का एशिया महाद्वीप में कौन सा स्थान है, तो तीसरा स्थान है, तीसरा स्थान यहाँ पर भर देंगे। इसके बाद देखेंगे हम तीसरा प्रश्न, पंजाब, गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश तथा केरल, केरल राज्य कुल उर्वरक उत्पादन का कितने प्रतिशत उत्पादन करते हैं? तो पचास प्रतिशत उत्पादन करते हैं, यहाँ पर पचास भर देंगे। चौथा है बोकारो इस्पात संयंत्र सन खालिस्तान में स्थापित किया गया था, उन्नीस सौ पैंसठ में इसको स्थापित किया गया था। इसके बाद देखें हम अगला प्रश्न है पांचवा, बजाज ऑटो उद्योग है, तो कौन सा उद्योग है ये? निजी उद्योग है, निजी उद्योग भर देंगे। छठवां है इसमें स्मेल्टिंग खालिस्तान उद्योग है, तो विनिर्माण उद्योग है। इस प्रकार से हम इन खालिस्तान को भर देंगे। इसके बाद तीसरा प्रश्न है सही जोड़ी बनाइए, तो ए से आ से बा को मिलाना है। उर्वरक उद्योग यूरिया, रसायन उद्योग ए प्लास्टिक, मोटर गाड़ी गुड़गांव सी से मिला देंगे। इलेक्ट्रॉनिक उद्योग बेंगलोर में है तो डी से मिला देंगे। ऑयल इंडिया लिमिटेड संयुक्त उद्योग है तो ई से मिला देंगे। बजाज ऑटो लिमिटेड निजी उद्योग है तो एफ से मिला देंगे। इस प्रकार सही जोड़ी को हल कर लेंगे। इसके बाद प्रश्न चौथा है सत्य और असत्य बताइए। तो पहला है कृषि तथा उद्योग एक दूसरे के पूरक है, ये सत्य है। द्वितीय प्रश्न है तृतीय कार्यों में लगे व्यक्ति कच्चे माल को परिष्कृत वस्तु में परिवर्तित करते हैं, यह सत्य है। तीसरा है सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग जैसे रिलायंस टेस्को है, यह असत्य है। चौथा है उर्वरक बनाने का कच्चा माल लोहा, अयस्क, कोयला एवं चूना है, ये भी असत्य है। अब इसके बाद देखेंगे प्रश्न पांचवा। प्रश्न पाँच क्या है कि एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। बी एच ई एल उद्योग कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर उद्योग स्थित है? भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है। अब देखेंगे दूसरा है टी आई एस सी को किस प्रकार का उद्योग है? तो ये निजी उद्योग है टिस्को। इसके बाद तीसरा है बॉक्साइट किस उद्योग के लिए कच्चा माल उपयुक्त होता है? तो एल्युमिनियम उद्योग के लिए, एल्युमिनियम उद्योग के लिए बॉक्साइट जो है उपयोग में होता है। चौथा है स्वामित्व के आधार पर उद्योग को कितने भागों में बांटा जाता है? तो चार भागों में बांटा जाता है। तो इस प्रकार से हम सारे प्रश्नों को हल कर लेंगे। और भी बहुत सारे प्रश्न जो है छोटे-छोटे दो-दो अंक के आते हैं, ये ये सारे प्रश्न एक-एक अंक वाले थे। हम देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट टाइम में नेक्स्ट वीडियो जिसमें हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है और एक एक अंकों के। अब थोड़ा जो है अति लघुत्तरीय प्रश्न भी देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक एक, निम्न विनिर्माण उद्योग किसे कहते हैं? तो जब कच्चे माल को मूल्यवान उत्पाद में बना करके अधिक मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है तो उसे प्रक्रिया को विनिर्माण उद्योग कहते हैं। अब इसके बाद देखिए दो दो नंबर के आने वाले प्रश्न हैं ये। प्रश्न दो, उद्योग किसे कहते हैं? तो किसी विशेष क्षेत्र में भारी मात्रा में सामान का निर्माण, उत्पादन या वृहद रूप से सेवा प्रदान करने के मानवीय प्रयास को उद्योग कहते हैं। इसके बाद देखेंगे प्रश्न तीसरा, रसायन उद्योग किसे कहते हैं? रसायन उद्योग से आशा है रसायन उद्योग में वे सब उद्योग आते हैं जो औद्योगिक रसायनों का उत्पादन करते हैं। इसके बाद चौथा प्रश्न है, उर्वरक उद्योग किसे कहते हैं? तो उर्वरक उद्योग रसायन, उर्वरक उद्योग जो है रासायनिक उर्वरकों का निर्माण करते हैं जो पानी में घुलनशील यौगिक और खनिजों से समृद्ध होते हैं। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न पाँच, उपभोक्ता उद्योग किसे कहते हैं? तो उपभोक्ता उद्योग का अर्थ है जो उत्पादन उपभोक्ताओं के सीधे उपयोग हेतु करते हैं, जैसे चीनी, दंतमंजन, कागज, पंखे, सिलाई मशीन इत्यादि। उसके बाद छठवां है, एल्युमिनियम प्रगलन क्या है, समझाइए। तो एल्युमिनियम प्रगलन, एल्युमिनियम प्रगलन निम्न है। भारत में एल्युमिनियम दूसरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण धातु शोधन है, जिसमें यह हल्का जंग अवरोधी, अस्मा ऊष्मा का सुचालक, लचीला तथा अन्य धातुओं के मिश्रण से अधिक कठोर बनाया जा सकता है। तीसरा है, कई उद्योगों में इसका महत्व इस्पात, तांबा, जस्ता, शीशे के रूप में प्रयुक्त होता है। तो इस प्रकार से हम छोटे-छोटे प्रश्न भी तैयार कर सकते हैं। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह और आने वाले अध्याय के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल करने के लिए चैनल में बने रहें। धन्यवाद।